नमस्कार दोस्तों, आज हम GST में एक बहुत ही महत्वपूर्ण केस की बात करेंगे। केरला हाई कोर्ट पे एक रिट पिटीशन फाइल हुई, KU Niyas versus assistant commissioner of GST ने फाइल किया। ये केस था, KU Niyas petitioner थे। क्वेश्चन है सेक्शन 62 के ऊपर, बेस्ट जजमेंट असेसमेंट के ऊपर, उसकी service of notice, delivery of notice कब वैलिड होगी कब नहीं होगी, इसके ऊपर सवाल है। जवाब केरला हाई कोर्ट ने बहुत ब्यूटीफुली डिसाइड किया। फैक्ट्स कुछ इस तरह से थे कि KU Niyas के ऊपर सेक्शन 62 का बेस्ट जजमेंट असेसमेंट हुआ नॉन फाइलिंग ऑफ रिटर्न्स की वजह से। उनको ऑर्डर्स जो हैं वो नहीं मिले और जब उनको ऑर्डर्स मिले तो उसके 30 दिन के अंदर अंदर उन्होंने अपनी सारी रिटर्न्स फाइल कर दी और उसके बाद रिट फाइल किया और ये रिलीफ रिक्वेस्ट किया ऑनरेबल हाई कोर्ट से कि जो ऑर्डर्स हैं सेक्शन 62 के अनुसार अगर उसका 30 दिन के अंदर अंदर, सर्विस के 30 दिन के अंदर अंदर अगर हम अपनी रिटर्न्स फाइल कर देते हैं तो बेस्ट जजमेंट असेसमेंट के ऑर्डर्स ड्रॉप हो जाते हैं। इसकी रिलीफ मांगने के लिए petitioner went to honourable Kerala High Court through this writ petition. Honourable High Court said that कि जो सर्विस ऑफ notice है, डिलीवरी ऑफ कम्युनिकेशन है, 169 के अनुसार जो रिस्पोंडेंट्स थे, डिपार्टमेंट था, उन्होंने कहा कि हमने इसको पोर्टल पर अपलोड कर दिया था और उनका जो ईमेल आईडी था उस पर हमने मेल कर दिया था जो भी उन्होंने रजिस्ट्रेशन के टाइम पर हमें कम्युनिकेट किया था। तो ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कहा कि अगर ये दोनों मैकेनिज्म, दोनों प्रोसेस फॉलो हुए हैं सेक्शन 169 के अनुसार, हम इसको proper valid delivery of order मानेंगे। और जो पिटिशनर ने रिलीफ सॉर्ट किया है कि हमने, क्योंकि जिस दिन उनको मिला, ऑफकोर्स उनको डिलेड मिला, उससे पहले बहुत पहले जो है वो पोर्टल पर आ गया था, कम्युनिकेशन मेल के थ्रू हो गया था, लेकिन उनको रिसीव नहीं हुआ था, उन्होंने कॉग्निजेंस नहीं लिया उसका। और जिस दिन उन्होंने कॉग्निजेंस लिया या जिस दिन उन्होंने कहा कि हमें मिला है, उसके 30 दिन के अंदर उन्होंने कंप्लायंस किया और उन्होंने रिलीफ मांगा कि सेक्शन 62 के अनुसार हमें जो है हमारे इन बेस्ट जजमेंट असेसमेंट ऑर्डर्स को डिलीट कर दिया जाए, ड्रॉप कर दिया जाए। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कहा कि ऐसा संभव नहीं है क्योंकि 169 के अनुसार, सेक्शन 169 के अनुसार सर्विस ऑफ notice है वो वैलिड है और आपका ये जो ऑर्डर्स हैं ये भी वैलिड हैं और इसको डिलीट नहीं किया जा सकता, ये ड्रॉप नहीं होंगे क्योंकि आपने रिटर्न्स जो फाइल की हैं वो 30 दिन के बाद फाइल की हैं, भले ही आपको वो मिला नहीं था, लेकिन सर्विस जो वैलिड है, डिलीवरी जो है वो वैलिड थी उन ऑर्डर्स की, इसलिए आपको ये रिलीफ नहीं मिल सकता। हालांकि हाईकोर्ट ने ये कहा कि आपके पास सेक्शन 107 में ये पावर्स हैं कि आप अपीलेट अथॉरिटी को अपील कर सकते हैं उन ऑर्डर्स के खिलाफ और वहां पर आपको principle of natural justice follow किया जाएगा, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दी जाएगी। और उसके लिए हाईकोर्ट ने 6 हफ्तों का टाइम दिया कि आप 6 हफ्तों में अपील फाइल कर सकते हैं और 6 हफ्तों तक जो रिकवरी थी, जो डिमांड की रिकवरी थी because of that those BGA orders, उसको स्टे कर दिया गया। तो ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल जजमेंट है जो कि सेक्शन 169 को रीइंस्टॉल करता है। notice, कोई भी कम्युनिकेशन, कोई भी ऑर्डर्स की डिलीवरी जो है सेक्शन 169 के अनुसार है। यहां पर एक सवाल जरूर आता है कई बार दिमाग में कि जो सेक्शन 169 सबसेक्शन 1 में मोड्स लिखे हैं डिलीवरी के, A B C D E F जो भी लिखा है, क्या वो उन्हीं सीक्वेंस में फॉलो होने हैं या किसी भी मोड को कभी भी किसी भी सीक्वेंस में किसी भी ऑर्डर में फॉलो किया जा सकता है। एक ये सवाल बहुत महत्वपूर्ण है जो कि अभी तक डिसाइड नहीं हुआ। मेरे हिसाब से वो एक सीक्वेंस में फॉलो होने चाहिए। अगर ए पहले लिखा है तो पहले ए होना चाहिए, फिर ए नहीं हो सकता तो बी होना चाहिए, बी नहीं हो सकता तो सी होना चाहिए, और लाइकवाइज सक्सीडिंगली सब्सिक्वेंटली ऐसे ऐसे वो मोड्स, वो ऑप्शंस एक्सरसाइज होने चाहिए। डायरेक्टली लास्ट ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं होनी चाहिए without exercising the first option. तो एक बहुत ही ब्यूटीफुल जजमेंट था, मुझे लगा आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। मैं आशा करता हूं कि आपको ये अच्छा लगेगा। धन्यवाद दोस्तों।